हेलो फ्रेंड्स आपका मेरी चैनल में फिर से सोगते और मैं हूँ आपका दोस्त कृष्णा परिया दोस्तों आज मैं आपको वो आसान तरीका बताऊंगा जिससे आप कोई भी सिसिटीव कामेरा एक तो इसली हैक कर सकते हैं हाँ दोस्तों मगर इससे पहले में आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा प्लीज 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 इससे किसी भी इलीगल काम मत किजिएगा क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो इसके पूरे जिम्मेदार आप खुद होंगे यह वीडियो सिर्फ एक एक एजुकेशनल परपस के लिए बनाए गई है इसका किसी भी इलीगल काम को प्रमोट करने का कोई भी इरादा नहीं है यह जो मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ दोस्तों इससे आप जो भी CCTV कैमरा है मतलब जिनकी सिकुरिटी बहुत कम है ले सिकुरिटी वाले वो कैमरा आप हैक कर सकते हैं और जो हाई सिकुरिटी में होते हैं जो की कंटिन्यू उस पर वाच रखी जाती है तो वो आप नहीं कर पाएंगे जो भी कम सिकुरिटी के जो भी कैमेरा है CCTV कैमरा वो आप हैक कर सकते हैं चलिए दोस्तों देखते हैं कि कैसे आप कर पाएंगे इसके लिए आपको जाना होगा Google.com पर जाकर आपको टाइप करना होगा आई यान यू आरियल कोलन व्यू स्पेस इंडेक्स डॉट यस अच्टी एम एल जैसे आप देख सकते हैं मोबाईल के स्क्रीन पर यह टाइप करने के बाद आपको एंटर करना होगा अटर करने के बाद आपको एक लिस्ट दिखाए देगी यह सिसलेट करने के बाद यह जो कैमेरा यह लाइव- ओपन हो जाएगा लाइव जो भी वहाँ पर recording वरे यह आप सब देख सकते है और उसे आप control भी कर सकते है जैसे कि आप उसकी direction बदल सकते है उसे zoom कर सकते है zoom in zoom out कर सकते है left right ज़ो भी direction आप चाहे वो आई से बदल सकते है देखे मैं आपको demo करके दखाता हूँ अब यहाँ पर यह बिल्कुल भी live shooting चल रही है देखिए अभी मैं इसे इसके direction चेंज कर रहा हूँ इसको मैं right में move करता हूँ देखिए यह change हो गया है और एक बार right यह देखिए अभी right का view आ रहा है दोस्तों मेरी आपसे फिर से एक request है फिर से कि please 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 इसको आप किसी भी illegal काम के लिए use मत किजिएगा यह दो बात होगी जो cameras online अभी available थे जिनके IP address आपको available थे वो cameras मगर आप नजदी की किसी भी camera का hack करना चाहे तो आपको उसका एक तो IP address या फिर उसका जो location है altitude latitude जो भी location है अगर जो भी आप उसके बारे में camera के बारे में information जानते है तो उसको आपको inurl colon view space index.html जब हम enter करेंगे उसके बाद एक space देकर वहाँ पर आपको वो जो भी information है वह आपको enter करनी होगी आपका camera आपको सर्च हो जाएगा और वहाँ से आप उसे control कर सकते हैं उम्मेद करते हैं दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा प्लीज मेरे वीडियो को like करें शेर करें अगर आपने अगर मेरे चैनल को अब तक subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें thank you for watching this video मिलते अगले वीडियो में बाई बाई